इक्सी या इंड्रासाइटोप्लाजमिक स्पर्म इंजेक्शन की प्रक्रिया IVF की ही एक अत्यादुनिक प्रक्रिया है और इनी संतान दंपतियों को संतान प्राप्ति कराने में मददकार साबित होती है XC की प्रक्रिया उन तंपतियों में की जाती है, जिनमें पुरुशों में शुक्राणों की मात्रा कम हो या शून्य हो, जिनकी गतिशीलता कम हो, मौफोलोजी खराब हो या जिनमें पहले IVF साइकल्स फेल हुए हो XC में भी हम IVF की तरह ही महिलाव को रोज इंजेक्शन्स दे कर अंडाशे में अंडों को तयार करते हैं फिर इन अंडों को ओवं पिक अप की प्रोसीजर के द्वारा बाहर निकाला जाता है और लाग में रखा जाता है इनने शुक्रानों के साथ मिलाकर IVF या XC की जाती है और भ्रून बन जाते हैं XC की प्रक्रिया में हम एक अंडे को पहले होल्डिंग पिपेट से पकड़ते हैं और एक इंजेक्शन पिपेट से एक अंडे के अंदर एक शुक्रानों को डाला जाता है क्योंकि XC की प्रक्रिया में एक अंडे के अंदर एक शुक्रानों को डाल दिया जाता है इसलिए इससे फर्टिलाजेशन तै हो जाता है XC का सक्सेस रेट या सफलता दर IVF से ज्यादा पाया गया है क्योंकि IVF में एक अंडे के इर्दगिर्थ कई सारे स्पर्म्स को छोड़ दिया जाता है और कुछ घंटों बात देखा जाता है कि फर्टिलाजेशन हुआ है या नहीं लेकिन XC में हर एक अंडे के अंदर एक शुक्रानों को डाल दिया जाता है इससे फर्टिलाजेशन तै या निश्चित हो जाता है इंदरे IVF के हर सेंटर में XC की सुविदा उपलब्ध है